Hello friend, Anita creation में आपका स्वागत है। आज मैं ऐसी रेसिपी बनाऊंगी जो आप अक्सर रेस्टोरेंट में जाकर खाते हैं या ये रेस्टोरेंट से मंगाकर घर में खाते हैं। तो चलिए बनाते हैं। बनाने के लिए मैं यहाँ पे 400 ग्राम मैदा ले ली हूँ और 100 ग्राम मैं दही ली हूँ। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, हल्का हो तो चलेगा। और एक चम्मच उसमें चीनी डालेंगे जिससे क्रेमलाइज हो, और थोड़ी सी नमक डालेंगे, थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे और इसमें हम लोग थोड़ा सा बेकिंग पाउडर भी डालेंगे। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ और सभी को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से सभी को मिक्स कर लीजिए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर, हल्का हल्का पानी डालकर गूँथ लेंगे। एक बार में पानी नहीं डालेंगे, बस हल्का हल्का करके और डालेंगे। जितना रिक्वायरमेंट होगा उसके अनुसार हम लोग पानी यूज करेंगे। तो इस तरह से हम लोग मैदा को गूँथ कर डो बना लेंगे। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी ही डाल रही हूँ और डालकर इसको अच्छे से मसल मसल कर इसको गूँथ लेंगे। जितना ज़्यादा मसलिएगा उतना अच्छा बनेगा, उतना अच्छा, जितना अच्छा डो बनकर तैयार होगा उतना ही अच्छा आज का डिश बनेगा। तो आज का डिश बहुत ही थोड़ा यूनिक और डिफरेंट है। अब इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से डालकर चिकना कर लेंगे। और देखिए मैं यहाँ पे इसको अच्छे से गूँथ रही हूँ। इसी तरह से आप लोग भी अच्छे से इसको गूँथिएगा। और इस तरह से हम लोग डो तैयार कर लेंगे। हमारा डो, नान का डो तैयार हो गया है। इसको अब कवर करके 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद बनाएंगे। तो चलिए डो लेते हैं
कि कितना अच्छा डो हमारा बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल नान जैसा चाहिए हमको बनाने के लिए, वैसा परफेक्ट डो बनकर तैयार है। इसको अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लेंगे नान बनाने से पहले इस तरह से। अब थोड़ा सा इसमें सूखा मैदा डालेंगे। ऐसे अगर आप बिना मैदा का ही बेलेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर नहीं बिना मैदा का बेल पा रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा सूखा मैदा लगा देंगे। इस तरह से थोड़ा सा डो ले लेंगे और उसको पेड़ा बना देंगे। पेड़ा की तरह थोड़ा सा मैं सूखा मैदा यूज कर रही हूँ। इस तरह से बेलेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, लंबा भी बना सकते हैं या गोल भी बना सकते हैं। आप अपने अनुसार बना लीजिए। मैं इस तरह से गोल बेल रही हूँ।
तो बेल ली हूँ। अब मैं इसके ऊपर में थोड़ा सा जमाइन डालूँगी। आप जमाइन के जगह कलौंजी भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालूँगी और डालकर बस थोड़ी सी हल्के हाथों से थोड़ा सा इस पर बेलना चला दूँगी, जिससे अच्छे से इसमें सेट हो जाए। देखिए हो गया। अब नान को उठा लेंगे और जो भी इसमें एक्स्ट्रा होगा कस्तूरी मेथी या जमाइन वो निकल जाएगा। इस तरह से पलट लीजिए। देखिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा था, नहीं चिपका था, सेट नहीं हुआ था। चलिए अब इसको एक प्लेट में रख देते हैं। इसी तरह से फिर दूसरा को भी बेल लीजिए। फिर इसी तरह से दूसरा तीसरा जितना भी आपको बनाना है आप बना सकते हैं। फिर मैं आपको दूसरा भी बना के दिखा रही हूँ। अब इसमें मैं थोड़ा पानी लगा दूँगी। देखिए इस तरह से मैं दोनों तरीके से आपको दिखा रही हूँ। आपको जैसे अच्छा लगे वैसे आप बना सकते हैं। थोड़ा सा मैं पानी लगा दी हूँ और फिर से जमाइन डाली हूँ और फिर से इस पर थोड़ी कस्तूरी मेथी डालूँगी। देखिए इस तरह से ऐसे दबा दीजिए ताकि इससे अच्छे से कस्तूरी मेथी और जमाइन चिपक जाए, और नहीं तो आप उसको हल्का सा बेल भी सकते हैं। ये बेलने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा क्योंकि हम लोग पानी यूज किए थे इसलिए, लेकिन फिर भी अगर आप नहीं भी बेलेंगे तो कोई बात नहीं है क्योंकि हम लोग पानी लगाए थे, उससे अच्छे से सेट हो जाएगा। अब फिर मैं आपको तीसरा दिखा रही हूँ। इसी तरह से मैं सभी को बना लूँगी। फिर इस पर भी आप उसी तरह से जैसे मैं पहले बनाई थी उस तरह से ही इसको भी मैं बना रही हूँ। इसलिए मैं आपको दोनों तरीके से दिखा दी, आपको जो तरीका अच्छा लगे आप अपने अनुसार बना लीजिए। चलिए हमारा नान बेला गया है, अब इसको भी साइड करते हैं। देखिए इस तरह से बेल लेंगे। अब एक तावा लेंगे। आप सबसे बड़ी बात है कि आप घर में इसको आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए आपको कोई तंदूर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप तावा में, पैन में भी आसानी से बना सकते हैं। हाँ, इसको बनाने के लिए एक बात का ध्यान रखिएगा कि नॉन स्टिक नहीं होना चाहिए। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मेरा तावा नॉन स्टिक है, लेकिन ये इसका नॉन स्टिक उतना काम नहीं करता, इसलिए मैं इसमें बना रही हूँ। अगर इस टाइप का है आपके पास तो आप उसको यूज कर सकते हैं, नहीं तो लोहे स्टील का यूज करिए। तो bina tandoor का भी हमारा नान बनकर तावा या पैन पे तैयार हो जाएगा। तो हम लोग बना सकते हैं। बटर को मैं थोड़ा मेल्ट करके रख ली थी। अब मैं उसको इस तरह से नान मेरा बनकर तैयार है। बटर लगा दी हूँ। देखिए पीछे का भी बिल्कुल तंदूर की तरह नान बन गया है। तो इसी तरह से मैं फिर से दूसरा भी बना लूँगी और नान के पीछे में थोड़ा सा पानी ज़रूर लगा दीजिएगा, जिससे वो अच्छे से तवा पे चिपक जाए और इस तरह से हल्का सा प्रेशर दे दीजिएगा, जिससे आप तवे को टर्न कर रहे हैं तो नान गिरे नहीं। अगर गिर जाता है तो उसमें थोड़ा सा पानी लगाकर फिर से कर लीजिएगा। इस तरह से टर्न टर्न करके सेक लेंगे। देखिए कितना परफेक्ट नान बनकर तैयार हो गया है। तो मेरा दूसरा भी नान बन गया है। इसी तरह से मैं तीसरा भी बना लूँगी और मैं बटर लगा दूँगी। इस तरीके से बटर लगा के चारों तरफ़ से अच्छे से फैला दी तो बिना तंदूर का भी नान बनकर तैयार है।
फ्रेंड्स, देखिए कितना अच्छा नान बना है बिना तंदूर का। आई होप नान आपको पसंद आया हो। नान कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। नान पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.